गुडवाने इस्ट्टुएंट्स आज हम दो चरवाले रेखिक समिक्राइब को ग्राफिक विविवारा हल कैसे करते हैं इसके वारे में हम अध्यन करेंगे तो सभी चात्र देखें इसमें एक कोशन है इसमें एक अच्छा में दस विद्यारती दीए है उसमें यदि लड़कियों की संख्या लड़कों से चारा देखो तो यहां पर माल लेते हैं माना लड़कियों की संख्या एक्स तफ़ा लड़कों की संख्या वाय है तो तक्छा में कितने विद्यारती हैं दस तो उसमें लड़के भी सामें लें और लड़कियां भी सामें लें तो दोनों का योग कितना हो जाएगा एक्स प्लस वाय इक्वल टैन यह आपका एक समीकर्ण हो गया तो ठीक है दूसरा लेखा हुआ है कि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चारा देखा है यह लड़कियों की संख्या कितनी एक्स और लड़कों की संख्या कितनी वाय तो लड़कों की संख्या से के लिए अब हम इन दोनों समीकर्ण वाद पर हम एक टेविल बनाएंगे दोनों के लिए और उसको हम गराब में क्रिस्थत करेंगी ठीक है तो यहां एक टेविल के लिए आप एक काम करेंगे यहाँ पर X कमान और यहाँ पर Y कमान दे ले लेदी तो हम देखते हैं यादि X कमान 5 लेया तो Y कमान कितना हो जाएगा X कमान 5 रखा तो 5 को हम Right भी ले गए तो Y पर टू भी 5 आ जाएगा यादि X कमान हम 3 लेते हैं तो 3 का पक्षांतर करेंगे तो Y का मान 7 और X का मान यदि हम 4 लेते हैं तो Y का मान 6 अब हम इसको अब इस दूसरे सरे गड़े के लिए देखते हैं टेबल बनाते हैं हम यहां देखते हैं कि यदि हम Y का मान Y का मान 1 रखते हैं X का मान 5 Y का मान यदि 0 रखते हैं X का मान 4 Y का मान यदि 2 रखते हैं X का मान 6 तो आपको इसकी टेबल बन गई तो दोनों समी करने वोपर हमने दो टेबल बनाई है अब हम इसको ग्राब में देखेंगे तो पहले जो टेबल बनी है उसको देखी जारा X कमान 5 और Y कमान 5 तो X कमान 5 कहाँ पर है देखिए यह X एक्से से 1, 2, 3, 4, and 5 तो यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5 जो 5 है, क्लिया दूसरा है X कमान 5 तो Y कमान 5 तो Y कमान 5 जेकी कहाँ पचा रहा है 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ पर जा रहा और दोनों पर यह कहाँ पर मैच कर रहा है दोनों पर यह जा रही है यहाँ पर जा रही है तो यह है आप पर प्वाइंट हो गया X कमान 5 और Y कमान 5 दूसरा देखिए पियर X कमान 3, Y कमान 7 X कमान 3 कहाँ पर है यह है और y कमान 7 कहाँ पर है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 यहाँ पर आ जाएगा x कमान 3 and y कमान 7 अब हम तीसरा देखते हैं x कमान 4 and y कमान 6 फोर देखिए आप 1, 2, 3, 4 4 पर 6 यहाँ पर आ रहा है ठीक है अब हम इन तीरों पॉइंट को मिलाते हुए एक सरल लिखा कीचेंगे तो आप सरल लिखा बनाई इसकी आपने इसके लिए तो तीनों पॉइंट को मिलाते हुए रख दिया clear और हम क्या करेंगे एक सरल लिखा ड्रा कर देंगे जाकी सरल लिखा बन गई clear अब दूसरी सरल लिखा के लिए अब दूसरी दो चरवाजे सभी करने उसका टेबल बनाए तो इसके भी एक सरल लिखा बनाएंगे ग्रापर तो हम देखते हैं एकस कमान फाइव तो य कमान वन एकस कमान फाइव देखी कहां पर है वन तू थ्री फोर फाइव य कमान कितना है वन यह पॉइंट आया क्लियर दूसरा देखिए एकस कमान फौर तो एकस कमान फौर तो एकस कमान युकमान फूर तो वन तू थिरी फौर यहां यह युकमान जीरो है यह वाल पॉंट जाएगा वाई का मन तू कब होगा जब एक्सक्स हो तो देखी जा रहा है वन तू थ्री फोर वाइप सिक्स वाई का मन कितना जा रहा है टू ते तीनों पॉइंट हो गए अब हम तीनों पॉइंट को मिलाते हुए सरल एका खीचेंगे तो आप इसके लिजिए है इस पर आप सरल लेखा खीच दीजिए आपको जी दो सरल लेखा मिल गए अब आप देखेंगे कि दोनों का प्रतिछेद बिंदू प्रतिछेद बिंदू कौन सा है इसका दोनों का दोनों का प्रतिछेद बिंदू यह है यह बिंदू कहां पर जा रहा है देखिए एकस पर कितना जा रहा है वन टू थी पर जा रहा है तो आपके जो प्रतिछेद बिंदू है प्रतिछेद बिंदू कहां पर है एकस पर टू तेवन सेवन सब को समया है बच्चो कि इसको कैसे ग्राब बनाते है इसको नोट कर लीजिए अब हम अगले पॉस्टन पर आते हैं अब हम अगला पॉस्टन देखते हैं इसमें पैंसिल और गलम के मूलगी बात की गई है तो इसमें हम माल लेते हैं माल लो एक पैंसिल का मूल एकस रुपए तथा एक कलम का मूल य रुपए है तो प्रसने में क्या लिखा हुआ है पांच पैंसिल और साथ कलम पांच पैंसिल का मूल कितना हो जाएगा पांच एकस और साथ कलम का मूल कितना हो जाएगा साथ वाई बराबर कितना पचास रुपए यह आपका एक समिकर्ण बन गया फिर आप चाहें इसकी टेबल बना सकते हैं टेबल में कैसे बनाएंगे आप इसमें एक सर्माइ के मान के लिए दो अलग अलग खंड कीच लेंगे अब हम आपको देखते हैं यहां पर एक समाँ तीन लेंगे तो घटा देंगे 35 तो इसमाँ पांच आज आएगा ठीक है और यदि हम य कमान जीरो लेते हैं तो एक्स कमान कितना हो जाएगा दस हो जाएगा ठीक है आपको मिनिमिम्म दो मान चाहिए चाहे तो आप और ले सकते हैं अब यदि हम एक्स कमान य कमान पांच लेते हैं य कमान पांच आलेटी ले चुके हैं यदि हम एक्स कमान कोई दूसर मान ले लिए जैसे छे ले लिए आपना है तो थार्टी हो जाएगा तो थार्टी इसमें बच्छेगा लगवख एप्रॉक्सिमेटली नू पॉइंट नाएगा यहां परभाय कमान के लिए इतना लगवख रहेगा अब इसको हम ग्राब में बनाएंगी तो पहले हम दूसरे समीकर्ण को और ड्रा कर लेते हैं दूसरा क्या लिखा हुआ है साथ पैंसिल और पांच कल्मों का मू क्या हो जाएका पांच वाय बराबर 46 रुपए कि दूसरा समीकर्ण होगए आपका कि पहला समीकर्ण और दूसरा समीकर्ण अब इसके लिए आप टेबिल बनाएंगे कि यहां एक्स कमान और यहां वाय कमान अब हम एदि एक्स कमान पांच लेते हैं तो 25 सब्टेट करेंगे तो कितना पचेगा 21 एक्स कमान थिरी आ जाएगा क्लियर और एदि हम एक्स कमान एक्स कमान 6 लेते हैं तो यहां फोर बचेगा पॉइंट एट आएगा तो दो मान परियाप ते हैं इसके ड्रा करने के लिए अब हम इसी को ग्राब में बनाएंगे तो पहले हम पहली लाइन बनाएंगे पहले समी करने के लिए यहां देखिए एक्स कमान 3 वाइक्स कमान थिरी कहां पर है यह और वाइक्स कमान 5 तो कहां पर जाएगा दूसरे बंदों के लिए हम क्या करेंगे वाइक्स कमान जीरो और एक्स कमान टेन टेन कहां पर आ रहा वान टू थिरी फोर फाइफ सिक्स सेवेन एट नाइन यहां पर आ रहा अब दो बिंदों को मिला करके रिखाड ड्रा कर देंगे आपको जो एक रेखा प्राप्त हो गई अब हम दूसरी रेखा के लिए देखेंगे कि एक्स कमान 3 तो य कमान 5 तो य कमान कितना जा रहा है यहीं पर जा रहा है ठीक है तो यह बाला बिंदू हो गया ठीक है दूसरा बिंदू है एक्स कमान 6 तो य कमान 0.8 तो एक्स कमान 6 कहां 1 2 3 4 5 6 पॉइंट कहां पर आएगा यह एक से कम यहां करीब रहेगा ठीक है इन दोनों बिंदू को मिला करके हम लाइन ड्रा करेंगे आपको यह दोनों लाइन में लगए दोनों का पतिशेद बिंदू कौन सा है यह पतिशेद बिंदू है किलियर यहां पर एक्स कमान कितना है ठीक है तो यह आपके आंसर हो गया है तो प्रतिशेद बिंदू क्या है आपका अग्स एक्स कॉल्टू थिरी वाइक्कॉल टू और यह आपका आंसर है क्लिर तो अपको गराप बनाना हमने दो कॉस्टन कराएं आप इसको समझ गया होगे कैसे आपको गराप बनाना है ठीक है तो इसी टैप के आप और भी एक्सर्शाइज के कॉसंसे इनको करने की कोईसस करिए ठीक है अब हम अगले प्वस्टन पर जाते हैं अब हमको जो दो चैरवाले रह्खेक्स समिकान इनका व्यापक्स उत्र है व्यापक्स उत्र क्या होता है A1X B1Y प्लस C1 बराबर 0 A2X B2Y प्लस C2 बराबर 0 इनके साथ कुछ करणिशनस है सर्त है क्या सर्थ है कि यदि A1 अपॉन A2 B1 बरावर अपॉन B2 बरावर C1 अपॉन C2 तो देखाए पृति छेत देखाए पृति करती है और इसके साथ क्या होगा यह हमारा जो हल होगा अधिती होगा हल कैसा होगा अधिती होगा ठीक है दूसरी कंडिशन क्या है यदि A1 अपॉन A2 B1 अपॉन B2 बरावर है C1 अपॉन C2 तो यह नॉट एकल टू लगा लीजिए नॉट एकल टू केस है ठीक है तो रिखाएं समपाति होगी तीसी कंडिशन यदि A1 अपॉन A2 बरावर B1 अपॉन B2 बरावर नहीं है C1 अपॉन C2 पे तो रिखाएं समना अंतर होगी पहली कंडिशन में रिखा है पतिछेत करेंगी ठीक है दूसी कंडिशन में रिखा है समपाति होगी इसी लाइन की उपर दूसी लाइन ऑज है तीजी कंडिशन में रिखा है समना अंतर होगी मालोब एक रिखा है और दूसी लिखा है तो तीनों केस रहेंगी समना अंतर रिखा है याना जिया कही काड़ेंगे नहीं और समपाति यानने इनका सबी अननत बिज़्न Genese होगे एक सालूसन होकर के निकैर अनज सालूसन है पुतिछेट करए तो एक ही अधिदी सालूसन तो तीन सर्थे हैं अलग तो तीनों को आप लोगों पहले पढ़ा होगा इसका वह डिवीजन कर रहा हूं मैं तो तीनों अनतर समझ गए हुए अब अच्छी सब्सक्राइब ब chorrete निच को समल पार्ट को सब्सक्राइब अंब को में है नियुकर की ओडाइन ने कौसर को सोथे मैं नेरे टीन उन्हें को नेकिक्रता कौन्वी अन्लिक्रत कंडिसन फुलफिल करता तो इसमें जुर्बार देखेंके पहले हम सब पहले निकालेंगी A1 upon A2, A1 upon A2 कितना हो जाएगा, 5 upon 7, पहले कॉस्टन में, B1 upon B2, B1 upon B2 कितना है, minus 4 upon 6, C1 upon C2, C1 upon C2 कितना है, 8 upon minus 9, ठीक है, तो हम देखते हैं, कि 5 upon 7, इक्वल नहीं है, minus 4 by 6 कि, ठीक है, इसका मलब क्या हो गया है, कि A1 upon A2 बराबर नहीं है, B1 upon B2 कि, तो पहली सर्थ क्या थी, कि अधि A1 upon A2 बराबर नहीं है, B1 upon B2 कि, तो इसका मलब होता है, रेखाएं, रेखाएं, पतिछेद, करती हैं, और रेखाएं, पतिछेद करती हैं, तो इनका हल, अधिती होगा, इनका हल, अधिती होगा, के लिए, इसी प्रकार से, आप दूसरे को भी चेक कर लिजे, कि इनके मान, तीन सर्तों में से कौन सी सर्त के अंतर रता आते हैं, ठीक है, अब हम अगला कोशन देखते हैं, हमको इन में वही करना है, A बन अपान A2, B बन अपान B2, और C बन अपान C2 नकाल लेंगे, तो तीन सर्त थी, A बन अपान A2, B बन अपान B2, C बन अपान C2, यदि पहली दो बराबर नहीं है, ठीक है, तो क्या होगा, अधिती हल, और संगत है, योग में कैसा होगा, संगत है, संगत है, ठीक है, दूसरा केस क्या है, A बन अपान A2, B बन अपान B2, C बन अपान C2, तो इसके क्या होगे, अनन्त हाल होगी, कैसे होगे, अनन्त हाल होगे, और यह क्या होगा, संगत केस होगा, तीसरा क्या केस है, A बन अपान A2, B बन अपान B2, और बराबर नहीं है, तीवन अपान C2, तो कोई हल नहीं होगा, साथ ही योग में जो है असंगत होगा, असंगत होगा, तो ध्यान रखिए, जब हम इनको कॉस्टन को करेंगे, तो यह देखेंगे, तीनों सर्थ में से कॉनिस्टिक सर्थ को यह फुल्फिल करता है, और यदि जिस सर्थ को फुल्फिल करता, वह सहसाब से आप उसको क्योंन हैं कि इसका अधिती हल है, अनन्त हल है यह को आप देखेंगे कि कौन सी कंडिiskन के अंतरकति आते हैं, ओके ठेंक यू